I have to be honest, our relations with China are not doing very well. Uh, the main reason for that was that in 2020, uh, during the COVID, uh, China brought uh, very large forces uh, to the border areas.
धीरे धीरे पूरी दुनिया चाइना से हो रही है परेशान और चाइना को घेरने का प्लान बन रहा है। एक मंसूबा बन चुका है दुनिया में कि चीन को घेरना है, क्योंकि चीन किसी को आराम से, शांति से, इत्मीनान से रहने नहीं देता।
जो क्वाड प्लेटफॉर्म की जो फाइनल जो स्टेटमेंट आई है उसमें पाकिस्तान बेस्ड जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनका जिक्र किया है, जहां पे उन्होंने जिक्र किया है अलकायदा का, जहां पे जिक्र हुआ है इस्लामिक स्टेट का।
Jaishankar जी ने बोला कि साहब ये जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है जिसमें कई लोग हैं जो टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं, उनके अगेंस्ट में हमको एक्शन अब लेना पड़ेगा एंड पूरी कम्युनिटी को रोबस्ट होना पड़ेगा ये टेररिज्म कॉम्बैट करने के लिए, क्योंकि ये एक स्कर्ज है जो पूरी दुनिया में चिपका हुआ है। एक पाकिस्तान है, पाकिस्तान की आपने घंटी बजा के सीधी कर दी है।
चाइना सबका दुश्मन बनता जा रहा है, वो दुश्मन कब कब था नहीं ये बताओ। और ये जो सारे अलायंसेस बन रहे हैं वो इसीलिए बन रहे हैं because China की डोमिनेंस एक दुनिया में बढ़ती जा रही है और दुनिया को बर्दाश्त नहीं है।
डॉक्टर jaishankar ने किस तरीके से बड़ी खूबसूरती से, बड़ी खूबसूरती से जो QUAD की मीटिंग थी उसमें चीन को क्या संदेश दिया है, क्या मैसेज दिया है चाइना को और किस तरीके से चाइना की चाबी घुमाई है।
नहीं, हम मांगते नहीं है, हम बातें ऐसी करते हैं कि खुद दे जाते हैं लोग जाने से पहले।
जैन साहब पता है क्या?
ऐसा कभी होता है कि कोई देश दूसरे देश के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को फोन करके धमका रहा है? चाइना ने धमकाया कि देखो अगर तुम आए ताइवान फिर देखना तुम्हारे साथ क्या होता है, अगर तुम आए ताइवान फिर तुम देखना तुम्हारे साथ क्या होता है, तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। इससे क्या है कि चाइना हो गया बड़ा परेशान। ये देश कौन कौन से हैं और कितने।
नमस्कार दोस्तों, Jai hind. हाल ही में हुई QUAD meeting में भारत ने चीन को बताई औकात, जिसे देख चीन चीख उठा। विदेश मंत्रियों ने दादागिरी दिखाने पर जमकर सुनाया चीन को। ड्रैगन पर लगाम लगाने की तैयारी भी हो गई। QUAD देशों के विदेश मंत्रियों की मीटिंग जापान में हुआ है। सोमवार को इस मीटिंग में चीन पर निशाना साधा गया। यहाँ स्वतंत्र हिंद प्रशांत क्षेत्र पर जोर दिया गया, जहाँ चीन की सेना लगातार अपने आप को मजबूत कर रही है। QUAD meeting में विदेश मंत्रियों ने कहा, किसी भी देश को दूसरे देश पर हावी नहीं होना चाहिए तथा इसे जिम्मेदारी से इसका इलाज किया जाएगा। QUAD के इस बयान को चीन के लिए एक स्पष्ट संदेश के रूप में देखा जा रहा है। इस बैठक में विदेश मंत्री jaishankar, अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन, जापान की विदेश मंत्री योको कामिका और ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री पेनी वॉन्ग ने हिस्सा लिया। मंत्रियों ने कहा, क्षेत्रीय शांति, स्थिरता एवं समृद्धि में योगदान देने में सभी देशों की भूमिका है। हम एक ऐसा क्षेत्र चाहते हैं जिसमें किसी भी देश का एक डोमिनेंस ना हो और कोई देश किसी देश पर हावी ना हो।
बट यहाँ पर बड़ा क्लियरली बोला कि देखिए साहब ऐसा है, एज अ नेबर, हमारा नेबर है, हम लोग चाहते हैं कि अच्छा रिलेशनशिप हो, बट उनको कहीं ना कहीं जो एक एग्रीमेंट्स हैं, जितने भी एग्रीमेंट्स हमने साइन करे हुए थे, You can't be just you know throwing away all those agreements. And उसको आगे प्रेस करके बोला कि देखिए यार ऐसा है, हमारे जो व्यूज हैं चाइना के ऊपर वो हमारे एक्सपीरियंस में बेस है, बेस्ड है। रिलेशनशिप जो है चाइना के साथ वो अच्छी चल नहीं रही है और कोविड के टाइम पे चाइना ने जो बॉर्डर के ऊपर गलती, गलती करी और जो गड़बड़ करने की कोशिश करी उससे टेंशन हो रखा है, लोग मरे हैं एंड ये इशू सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। So this is a very very strong statement again. As a matter of fact अगर आप देखें, थोड़े टाइम पहले काफी अगर ये प्रोपेगेंडा चल रहा था कि भाई भारत और चाइना तो अब दोस्ती कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। देखिए ट्रेड और दोस्ती दो सेपरेट चीजें हैं। You have to talk talk, fight fight, trade trade, तीनों चीजें आपको साथ साथ करनी पड़ेंगी। You can't be choosy and stupid like the Pakistani कि भैया हम तो तेरे से कट्टी हो गए, हाँ, आप दूसरी क्लास की कक्षा में नहीं पढ़ते हैं। तो you need to kind of play the game which is very very important and I am glad this is coming out wide in the open. जो चीजें हम लोग बार बार इस चैनल के ऊपर बोल रहे हैं, now it is coming out in the open कि ये गेम आप खेल रहे हो। आ, उसके बाद देखिए एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा आ, सवाल पूछा गया उनसे कि साहब आप you know ये जो अपना यूएस में इलेक्शन चल रहा है, आपको कौन अच्छा लगता है कि साहब you know कौन रिपब्लिकन आए कि कि you know Democrat आए, अगर रिपब्लिकन आएगा तो कैसा आपका रहेगा, डोनाल्ड ट्रंप आ गए तो कैसा रहेगा एंड ऑल that stuff. उसमें Jaishankar जी ने I think has given a very very matured statement and this needs to go down I mean as one of the mature statements इन्होंने बोला, but mature statements with a bad twist. And यहाँ पर किसी को बोलते हैं ना जब आग जलानी हो तो ऐसे बात किया जाता है। उन्होंने बोला कि भाई मेरे से बैड मैनर्स की एक्सपेक्टेशन आप मत ही करिएगा, क्योंकि मैं कभी भी दूसरी डेमोक्रेसीज के अंदर के मैटर्स के ऊपर कमेंट करना नहीं चाहता। This is something which we don't do and please don't expect this bad manners from our side. As democracies we need to respect each other. ठीक है। उसके बाद उन्होंने बोला कि देखिए साहब हमारे हम, हमारी डेमोक्रेसी के ऊपर तो एक सस्टेन्ड कैंपेन था, जब हमारे इलेक्शंस चल रहे थे, हमारे लोगों के ऊपर अटैक हुआ एंड ये चीजें करी गई। This is not fair and for the country of Bharat this is very disturbing and we will see what needs to be done about this. तो ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग एंड बहुत हार्ड हिटिंग स्टेटमेंट होता है। देखिए डिप्लोमेसी में you don't come out and say you know pointed this thing कि इसने मेरे साथ ये करा, उसने मेरे साथ वो करा, you don't say that stuff. But the sheer factor that election interference के बारे में ओपनली एक स्टेटमेंट दिया गया, कहां पर where western powers are there, Antony Blinken साथ में बैठा हुआ था, ठीक है, वहीं पर था वो, जापान के फॉरेन मिनिस्टर वहीं पर थे, ऑस्ट्रेलिया के फॉरेन मिनिस्टर वहीं पर थे और Jaishankar जी वहां पर थे। तो अमेरिका तो ऑब्वियसली बाप दादा इन सबका, तो वो उनके सामने ही क्लियरली बोला गया कि भैया we don't appreciate this nonsense and ये जो चीजें आप सोचते हो कि दूसरी की डेमोक्रेसी में जब वहां पर आग लगी हो तो हम जाके पानी फेंकेंगे, this we will not do. हाँ करोगे ठीक है, बट खुले में जाके थोड़ी बोलोगे कि भैया हम कर रहे हैं ये सब चीजें। सो, कहीं ना कहीं ये स्टेटमेंट का ये ये जो तीन चार स्टेटमेंट्स आए हैं इसका मैं काफी टाइम से वेट कर रहा था कि भाई एक कहीं ना कहीं फॉरेन पॉलिसी डायरेक्शन में आपको थोड़ा सा पता चलेगा किस तरफ जा रहा है भारत, क्योंकि कई एनालिस्ट, बुद्धिजीवी, ज्ञानी बाबा और भी दो तीन नाम मेरे पास हैं बट अभी याद नहीं आ रहे। बट ये सारे लोग जो बोल रहे थे भारत ना अब वीक हो गया है, खेलना नहीं आता भारत को, कैसे।
धीरे धीरे पूरी दुनिया चाइना से हो रही है परेशान और चाइना को घेरने का प्लान बन रहा है। एक मंसूबा बन चुका है दुनिया में कि चीन को घेरना है, क्योंकि चीन किसी को आराम से, शांति से, इत्मीनान से रहने नहीं देता। जो गरीब देश हैं, चीन उनको घूर के देखता है, डराता है, धमकाता है। जो करप्ट देश हैं जैसे पाकिस्तान, उनको पैसा देता है। जो करप्ट लीडरशिप हैं जैसे कि मालदीव्स, उनको पैसा देता है और उनको कर्ज के तले दबा देता है कि ठीक है बेटा, इतने अरब डॉलर तुमने हमसे लिए, अब तुम हमारी बात मानोगे। इस तरीके से चीन अपनी डिप्लोमेसी करता है। लेकिन अब यह हुआ है कि एक महाज, एक फ्रंट तैयार हो गया चाइना के खिलाफ। दोस्तों, बात ताइवान की है और ताइवान ने यहां पे inter parliamentary alliance on China करके एक summit, inter parliamentary alliance on China, ये जुलाई 30 और 31 यानी कि आज और कल ये समिट ताइवान में हो रहा है। आज 30, कल 31, ये समिट ताइवान में हो रहा है। इस समिट का क्या मतलब है और ये समिट क्या कहता है? इसका नाम है inter parliamentary alliance on China. इसमें क्या है कि काफी सारे देश जो हैं वो इकट्ठा हो गए, उनके लॉ मेकर्स यानी कि वो लोग जो उनके पार्लियामेंट में बैठते हैं वो लोग इकट्ठा हो गए और वो चाइना के खिलाफ आके बात करना उन्होंने शुरू कर दिया और ये ताइवान ने होस्ट करा है। इससे क्या है कि चाइना हो गया बड़ा परेशान। ये देश कौन कौन से हैं और कितने देश हैं, बुलाया कितनों को, हैं कितने, आए कितने, पहले वो गणित मैं आपको समझा देता हूं, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि चीन ने करा क्या और अंत में मैं आपको यह बताऊंगा कि डॉक्टर jaishankar ने किस तरीके से, जो कहते हैं ना गिर्री घुमाना, किस तरीके से चीन की गिर्री घुमाई है। इसमें टोटल एक्चुअली 35 देशों से 250 लोग आने थे, 35 देशों से 250 लोग आने थे दोस्तों। फिर चाइना ने Bolivia, Colombia, Slovakia, North Macedonia और बोस्निया, ये जो देश हैं इनके लॉ मेकर्स को टेक्स्ट मैसेज भेजना शुरू करें, व्हाट्सएप मैसेज भेजना शुरू करें, इनको फोन कॉल करने शुरू करें और इनको डायरेक्टली धमकाना शुरू करें। आप सोचिए, ऐसा कभी होता है कि कोई देश दूसरे देश के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को फोन करके धमका रहा है? चाइना ने धमकाया कि देखो अगर तुम आए ताइवान फिर देखना तुम्हारे साथ क्या होता है, अगर तुम आए ताइवान फिर तुम देखना तुम्हारे साथ क्या होता है, तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। तो काफी लोग डर के मारे नहीं आए, लेकिन दोस्तों फिर भी बहुत सारे लोग आए, बहुत सारे लोग वहां पे आए और वहां पे आगे इन सब लोगों ने क्या बोला कि यार ये चीन की गुंडागर्दी बस इतना हो गया, इससे ज्यादा हम लोग नहीं झेलने को तैयार। लोगों ने कंडेम करा, लोगों ने उसकी आलोचना करी और लोगों ने यह बोला, ये सारे देशों ने बोला कि ठीक है, हो सकता है हम छोटे देश हैं यार, ऐसी कोई बात नहीं है, हो सकता है हमारे छोटे देश हैं, हो सकता है हमारी इकोनॉमी इतनी, हमारी फौज इतनी तगड़ी नहीं है जितनी चाइना की है, लेकिन ऐसे हम चाइना को गुंडागर्दी नहीं करने देंगे।